Hello everyone, welcome back to Revive Homoeopathy. मैं डॉक्टर प्रीति। आज की वीडियो है Homoeopathic Medicine Graphites के ऊपर। जब भी Graphites का नाम आता है तो हमें एकदम से इसके स्किन सिम्टम्स याद आ जाते हैं, क्योंकि ये स्किन कंप्लेंट्स की एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। पर कैसा होता है Graphites का पेशेंट, कैसी होती है इसकी पर्सनैलिटी, ये जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हम Homoeopathy में सिर्फ स्किन कंप्लेंट्स के ऊपर कोई भी मेडिसिन नहीं देते हैं। हमें पेशेंट की ओवरऑल पर्सनैलिटी जानना और समझना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो आज की वीडियो में हम Graphites की Mental Picture डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Graphites, इसको Black Lead भी बोलते हैं। It is one form of carbon element और इसके अंदर जो कार्बन एटम्स होते हैं वो पैरेलली अरेंज होते हैं। ये dark grey and black colour का होता है, ओपेक होता है, बहुत ही सॉफ्ट होता है और ये पेंट्स में, लुब्रिकेंट्स में और पेंसिल्स में यूज होता है। Graphites को Dr. Hahnemann ने प्रूव किया था। कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होता है इनका कॉन्स्टिट्यूशन? ये ज़्यादातर obese होते हैं, इनका वैक्सी फेस होता है और ये ज़्यादातर constipation से सफ़र करते हैं। ये चिली होते हैं, मीन्स इनकी सारी कंप्लेंट्स कोल्ड में बढ़ जाती हैं। लेफ्ट साइडेड कंप्लेन आती है इनको, ये थर्स्टी होते हैं। अब जो Graphites है ये एक प्रीडोमिनेंटली फीमेल रेमेडी है, पर इसका ये मतलब नहीं कि हम ग्रेफाइट सिर्फ फीमेल्स को ही देते हैं। वीडियो के एंड में हम Graphites का Male पेशेंट कैसा होता है ये डिस्कस करेंगे। अब जो Graphites का एक्शन है वो उन लेडीज में बहुत अच्छा होता है जो menopause की एज में है, obese है, constipation से सफर कर रही हैं, प्लस जिनके अंदर हिस्ट्री होती है डिलेड मेंस्ट्रुएशंस की, राइट। अब हम देखते हैं कि ग्रेफाइट की फीमेल पेशेंट कैसी होती है। ये बहुत ही क्वाइट होती है, मीन्स चुप रहती है, ज्यादा घुलती मिलती नहीं है, बहुत ही सिंपल होती है, shy होती है और कॉन्फिडेंस की कमी होती है इनके अंदर। प्लस ये बहुत ही टिमिड होती है, मीन्स बहुत डरपोक होती है। रात में अगर हल्का सा भी कोई साउंड आता है तो इसको डर लग जाता है। बड़े-बड़े जो झूले होते हैं उस उनसे भी इसको डर लगता है। प्लस अगर ये कार में जा रही है और कार की स्पीड थोड़ी सी तेज हो गई तो उससे भी इसको बहुत डर लगता है। ये बहुत ही sensitive लेडीज होती हैं, मीन्स अगर कोई दूसरा भी इनको अगर कोई अपनी कंप्लेन बताता है तो उसको सुन के भी ये बहुत जल्दी दुखी हो जाती है। बहुत ही केयरिंग होती है, अपनी फैमिली के लिए बहुत केयर करती है, अपनी फैमिली को, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ ये बहुत अटैच होती है। प्लस अगर ये कोई भी काम करती है तो इसकी फर्स्ट प्रायोरिटी हमेशा इसकी फैमिली और इसके बच्चे होते हैं।
और जब कभी इन फैमिली मेंबर्स के साथ इसका झगड़ा हो जाता है तो ये बहुत ज़्यादा सफ़र करती है, तब ग्रेफाइट को बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। प्लस अगर कभी इसकी झगड़ा जब होता है ग्रेफाइट का अपने फैमिली मेंबर्स के साथ तो ये इजीली फॉरगिव कर देती है, उनको बहुत जल्दी माफ कर देती है, इजीली मेकअप कर लेती है, कोई भी ग्रजेस नहीं रखती उनके उनके लिए, राइट। irresolute मीन्स ये कोई भी डिसीजन खुद से नहीं ले पाती है। से फॉर एग्जाम्पल टेंथ के बाद मैं कौन सा सब्जेक्ट लूं, मुझे इस फील्ड में जाना चाहिए या इस फील्ड में जाना चाहिए, कुछ भी अपनी लाइफ में ये खुद से डिसाइड नहीं कर पाती है। इसके लिए ये अपने किसी भी क्लोज फैमिली मेंबर के ऊपर डिपेंडेंट रहती है, हर चीज उससे पूछती है कि मैं क्या करूं, कैसे करूं। अपनी लाइफ की खुद से ये कुछ भी प्लानिंग नहीं करती है, कोई भी डिसीजन खुद से नहीं ले पाती है, राइट। अब क्योंकि ये प्लान तो अपना खुद से कुछ कर नहीं पाती है, लेकिन अगर आप इसको कोई टास्क देते हो, कोई आप इसको काम देते हो, तो उसको ये बहुत अच्छे से करती है, बहुत सिस्टमैटिकली करती है। cautious होती है, मींस किसी भी काम को बहुत केयरफुली करती है, राइट। अब जब तक इसकी Graphites की फैमिली मेंबर्स के साथ, जब तक Graphites के फैमिली मेंबर्स इसके साथ बहुत लविंगली बिहेव करते हैं तब तक तो सब ओके रहता है, लेकिन जहां Graphites के पेरेंट्स ने या इसके पार्टनर ने इसके साथ अच्छे से बिहेव नहीं करा, वहां इसके अंदर दिक्कत आनी शुरू हो जाती है, वहां इसके अंदर मूड चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं। और फिर जब ये गुस्सा होती है तो ये अपने गुस्से को छिपा नहीं पाती है, जाहिर कर देती है अपने गुस्से को। चाहे तो ये अकेले में रोना शुरू कर देती है या फिर जो ये काम कर रही होती है उस सामान के ऊपर गुस्सा निकालना शुरू कर देती है। ऐसे पेशेंट जब किचन में काम कर रहे होंगे तो आप बहुत इजीली गेस कर लेंगे कि ये गुस्से में है, राइट। अब ये ऐसा क्यों करती है? ये गुस्सा जो जाहिर करती है, सामान के ऊपर गुस्सा निकालती है, ऐसा ये दो कारणों से करती है। पहला कि जिस इंसान से ये गुस्सा होती है उसको ये दिखाना चाहती है कि मैं आपसे गुस्सा हूं, और दूसरा ये अपने गुस्से को ही डिफ्यूज करने के लिए सामान के ऊपर गुस्सा निकालती है, राइट। डोंट सप्रेस इमोशंस, अपने इमोशंस को कभी भी ये छुपा नहीं पाती है, जाहिर कर देती है। अफ्रेड ऑफ कॉन्फ्रंटेशन मीन्स जब भी ये अपने किसी फैमिली मेंबर से या किसी से भी गुस्सा होती है तो उससे कभी नहीं बोलती है ये कि मैं आपसे गुस्सा हूं या आपने मेरे को ऐसा बोला या मेरे को ये बुरा लग गया। ये सामान के ऊपर गुस्सा निकालती है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर इतना कॉन्फिडेंस नहीं होता है, इतनी ब्रेव नहीं होती है कि उनका डायरेक्ट ये सामना करे, उनको डायरेक्ट ये बोले, राइट। और कभी अगर आप ये कंप्लेन भी करती है तो कभी भी चिल्ला के नहीं बोलेगी उनसे कि आपने मेरे साथ ऐसा किया वैसा करा, बल्कि जब भी अपनी कंप्लेन उनको बताने लगेगी तो तुरंत रोना शुरू कर देती है। बहुत जल्दी इसको रोना आ जाता है, छोटी-छोटी बातों पे इसको रोना आ जाता है।
अब यहाँ हम इसको पल्सेटिला के साथ कंपेयर करेंगे। जैसे कि आप सब जानते हैं पल्सेटिला को भी बहुत जल्दी रोना आ जाता है। पल्सेटिला भी अपने डिसीजन खुद से नहीं ले पाती, पल्सेटिला भी shy होती है, प्लस इन दोनों को ही ओपन एयर बहुत अच्छी लगती है। तो डिफरेंस कहाँ है? पल्सेटिला का पेशेंट शुरुआत में shy होता है, लेकिन जब वो आपसे घुल जाता है, घुल मिल जाता है, आपसे फेमिलियर हो जाता है, तो वो बहुत एक्सट्रोवर्टेड हो जाता है, आपसे बहुत अच्छे से बात करता है। लेकिन वहीं Graphites का पेशेंट अपने नोन टू से, जिनको वो बहुत अच्छे से जानता है, उनके साथ भी ज्यादा बात नहीं करता है, हमेशा क्वाइट या चुपचाप ही रहता है। ये डिफरेंस है। अब यहाँ पर हम एक और मेडिसिन के साथ इसका डिफरेंस पढ़ लेते हैं, वो है कैल्केरिया कार्ब। Graphites और कैल्केरिया कार्ब दोनों ही चिली होते हैं, दोनों ही obese होते हैं। डिफरेंस इज कैल्केरिया की जो स्किन होती है वो बहुत ही थिन होती है, पतली होती है। Graphites की स्किन थिक होती है, मोटी स्किन होती है। प्लस ग्रेफाइट का जो पेशेंट होता है वो कैल्केरिया से ज्यादा emotional और ज्यादा sensitive होता है, राइट। अब म्यूजिक मेक्स हर वीप, जब भी ये गाना सुनती है तो इसको बहुत जल्दी रोना आ जाता है। जैसे कि हमने पढ़ा कि ये बहुत ही सैड होते हैं ये पेशेंट, इनको बहुत जल्दी रोना आ जाता है। म्यूजिक सुना, रोना आ गया। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है इनके लिए, can remember past events but forget recent occurrence. Means current में जो करंट में जो सिचुएशन या करंट में जो भी इवेंट्स हो रहे हैं वो इसको याद नहीं रहते हैं, लेकिन पास्ट में जो इवेंट हो चुके होते हैं वो उसको बहुत अच्छे से याद होते हैं, उसके लिए इसकी मेमोरी बहुत शार्प होती है, राइट। अब अगर हम ग्रेफाइट के Male के बारे में बात करें तो इसका Male पेशेंट कैसा होता है? इसका Male पेशेंट बचपन से ही बहुत shy होता है, बहुत sensitive, बहुत emotional होता है, जिससे कि स्कूल के दूसरे लड़के इसका बहुत मजाक उड़ाते हैं, क्योंकि इसको बहुत जल्दी रोना आ जाता है, ये बहुत sensitive होता है, उनसे ये लड़ाई नहीं कर पाता, उनको ये उल्टा जवाब नहीं दे पाता, क्योंकि कॉन्फिडेंस की इसके अंदर कमी होती है, राइट। प्लस ये दूसरे लड़कों की तरह इसका गेम्स में और स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट नहीं होता है, इसका इंटरेस्ट होता है कुकिंग में, गार्डनिंग में, इन सब चीजों में इसका इंटरेस्ट होता है। प्लस ये बहुत ही केयरिंग और sensitive होता है, फैमिली से इसका बहुत लगाव होता है, फैमिली से बहुत अटैच होता है। प्लस ये भी अपने डिसीजन खुद से नहीं ले पाता है, राइट। और इसको भी रोना बहुत जल्दी आता है, बहुत छोटी-छोटी बातों पे रोना इसको जल्दी आ जाता है। तो अब अगर ऐसा कोई पेशेंट आएगा तो आप पहचान सकते हैं कि ग्रेफाइट का Male ऐसा होता है, राइट। तो ये तो थी ग्रेफाइट की Mental Picture. इसके रिगार्डिंग कोई भी अगर आपको डाउट है या कोई भी क्वेरी है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके और कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स के बारे में डिस्कस करेंगे। Till then have a good day, thank you.